React JS सीखने की इस सीरीज़ में आज ये हमारा वीडियो नंबर सेकंड है, जिसमें हम देखने वाले हैं इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट। अगर आपने इससे पिछला वाला वीडियो नहीं देखा तो आप पहले वो वीडियो देखिए जिसमें मैंने React JS का इंट्रोडक्शन दिया है और React JS को अपने पीसी में किस तरह से सेटअप करना है वो समझाया है। तो स्टूडेंट्स, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का ये जो टॉपिक है इसको अच्छे से समझने के लिए मैं एक फ्रेश वीडियो बना रहा हूँ, जिसको देखने के बाद आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। वैसे तो ये जावास्क्रिप्ट का टॉपिक है, लेकिन यहाँ पर इसका यूज़ होने वाला है, तो सबसे पहले हम इसको अच्छे से समझ लेते हैं। अगर आपके पीसी में वैम्प या जैम सर्वर है तो उसको ऑन कर लीजिए। मैंने यहाँ पर मेरा वैम्प सर्वर ऑन कर लिया है। अब इसके बाद मैं जाऊँगा सी ड्राइव में, यहाँ से वैम्प के फोल्डर को ओपन करूँगा और डब्ल्यू डब्ल्यू डायरेक्टरी में आऊँगा और यहाँ पर मैं एक न्यू फोल्डर को क्रिएट करूँगा जिसका नेम होगा मॉड्यूल। अब मैं इस फोल्डर को VS Code में इंपोर्ट करूँगा, तो यहाँ से मैं कर लेता हूँ import C drive, WAMP, W W और मॉड्यूल। और ये जो फोल्डर को मैंने इंपोर्ट किया इसके अंदर मैं दो फाइल्स क्रिएट करता हूँ। सबसे पहले index dot H T M L और उसके बाद index dot J S। ये हो गई जावास्क्रिप्ट की फाइल। सबसे पहले तो मैं ये जो एच टी एम एल की फाइल है इसके अंदर डॉक्यूमेंट स्ट्रक्चर को राइट कर देता हूँ, एंटर। तो अब मैं क्या करूँगा कि ये जो index dot J S की फाइल है इसके अंदर मैं एक छोटा सा कोड लिखूंगा और मैं चाहता हूं कि हमारे ब्राउज़र में इसका आउटपुट देखने को मिले। तो इस तरह से करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम इसको लिंक कर देते हैं। तो लिंक करने के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा script S R C equal to index dot J S. तो ये पेज अब यहाँ पे लिंक हो गया। अब इसके अंदर मैं लिखता हूँ अलर्ट रिएक्ट। अब मैं इस फाइल को रन करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, गूगल क्रोम को ओपन करूँगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा local host module index dot H T M L. जब मैं इस तरह से यू आर एल टाइप करके एंटर प्रेस करूँगा तो ये फाइल हमारे ब्राउज़र में ओपन हो जाएगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर अलर्ट बॉक्स में लिख के आया रिएक्ट। तो ये रिएक्ट यहाँ पर इस वजह से डिस्प्ले हुआ क्योंकि मैंने इस एच टी एम एल के पेज में index dot J S को लिंक किया हुआ है। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको React JS बिल्कुल भी नहीं आती और मैं ये सोच के पढ़ाऊंगा कि आप बिल्कुल बिगिनर हो, ठीक है। अब मैं आता हूँ अपने असल टॉपिक की तरफ। देखिए मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर एक और फाइल क्रिएट करूँगा इस मॉड्यूल फोल्डर के अंदर जिसका नेम होगा data dot J S। अब ये जो data dot J S की मैंने न्यू फाइल क्रिएट की, इस फाइल के अंदर मैं लिखता हूँ अलर्ट और इस data dot J S को भी मैं लिंक कर देता हूँ जिस तरह से मैंने index dot J S को लिंक किया data dot J S। तो यहाँ पर अब ये दोनों जावास्क्रिप्ट की फाइल्स लिंक हो चुकी है। तो अब ज़रा आप सोचिए कि ये जो index dot J S के अंदर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है ना रिएक्ट, क्या ये रिएक्ट इस वाले अलर्ट के अंदर प्रिंट हो सकता है। देखिए मैं इसको एक कांस्टेंट में रख लेता हूँ, कॉन्स्ट डेटा असाइन रिएक्ट। अब ये जो डेटा कांस्टेंट है इसको मैं लिखता हूँ यहाँ पर, तो इससे होगा क्या कि ये जो रिएक्ट है वो इस वाले अलर्ट बॉक्स में प्रिंट होगा, क्योंकि इन दोनों जावास्क्रिप्ट फाइल को मैंने इस HTML में कनेक्ट किया हुआ है। अब हम चलते हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र की तरफ। तो यहाँ पर ब्राउज़र में रन करने पर अलर्ट बॉक्स में कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, बल्कि अलर्ट बॉक्स ही नहीं दिखाई दिया। तो ये इस वजह से हुआ क्योंकि मैंने index.js के ठीक ऊपर data.js को रखा है। आपको ये बात याद रखनी है, हमारा स्ट्रिंग डेटा कहाँ पर है, index.js में है ना, तो ये पहले लोड होना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से इस स्क्रिप्ट को कट करके data.js के ऊपर रख दूंगा। अब जब मैं इस फाइल को सेव करके रन करूँगा तब अलर्ट बॉक्स के अंदर रिएक्ट प्रिंट होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये इस तरह से प्रिंट हुआ। तो ये जो डेटा प्रिंट हुआ वो तो इस वजह से प्रिंट हुआ क्योंकि मैंने HTML की फाइल में दोनों को लिंक किया हुआ है। मान लो कि ये index.js की फाइल, इसको मैं यहाँ से रिमूव कर दूं, अब तो अलर्ट बॉक्स में कोई भी डेटा प्रिंट नहीं होगा। और मैं चाहता हूँ कि स्क्रिप्ट को लिंक किए बिना, यानी इस फाइल को यहाँ पे लिंक किए बिना हम इस फाइल का डेटा एक्सेस कर सके। तो उस वक्त हमें क्या करना चाहिए, यहाँ पर हम करेंगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का यूज़। तो मैं क्या करूँगा, इस डेटा को एक्सपोर्ट कर दूंगा। मैंने लिखा एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और डेटा। अब मुझे जिस जगह पे इस डेटा को रीड करना है मैं वहाँ पर इसे इंपोर्ट कर लूँगा। तो मुझे data.js की जो फाइल है यहाँ पर इसको अलर्ट में प्रिंट करवाना है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, सबसे ऊपर इंपोर्ट डेटा फ्रॉम, अब ये जो हमारा डेटा है वो कहाँ पर है, index.js की फाइल में। और ये जो index.js की फाइल है वो हमारे इस डेटा वाली फाइल के बिल्कुल पास में है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा, ये फाइल यहीं पर है, तो मैं इसको इस तरह से लोकेट करूंगा और index.js और सेमीकॉलन। अब ये जो हमारा डेटा था उसको मैंने यहाँ से एक्सपोर्ट किया और इस डेटा वाली फाइल में इंपोर्ट कर लिया। तो इतना लिखने के बाद अगर मैं क्रोम ब्राउज़र को रन करूँ तो क्या अलर्ट बॉक्स के अंदर रिएक्ट प्रिंट होगा, इसको देखते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ। यहाँ पर हमें एक छोटा सा एरर मिलता है। देखिए हम जाएंगे इंस्पेक्ट में और ये रहा एरर। यहाँ पे लिखा हुआ है can not use import statement outside a module, यानी मॉड्यूल के बाहर हम इंपोर्ट स्टेटमेंट का यूज़ नहीं कर सकते। तो ये बस एक छोटी सी प्रॉब्लम है, इसको सॉल्व करने के लिए हम HTML के कोड में आएंगे और जहाँ पर हमने data.js को लिंक किया है यहाँ पर मैं लिखूंगा टाइप एट्रीब्यूट और इसका टाइप मैं कर दूंगा मॉड्यूल। अब मैं इस फाइल को सेव करके फिर से रन करता हूँ। तो देखिए स्टूडेंट्स, अलर्ट बॉक्स के अंदर रिएक्ट प्रिंट हुआ और वो एरर भी यहाँ से रिमूव हो गया। तो यहाँ पर तो हमने कांस्टेंट का यूज़ किया, लेकिन अब मैं एक फंक्शन का यूज़ करता हूँ। मैंने लिखा const fun equal to parenthesis arrow और यहाँ से मैं रिटर्न करता हूँ रिएक्ट विथ फन और मैंने यहाँ से फंक्शन को एक्सपोर्ट कर दिया। अब ये जो हमारे डेटा वाली फाइल है इसके अंदर जब ये फंक्शन इंपोर्ट होगा तो ये यहाँ पर आएगा। तो ये जो हमारा डेटा है उसको तो मैंने यहाँ पर इस बार फंक्शन के रूप में एक्सपोर्ट किया है। तो इसको रिसीव करने के लिए, यानी कि जब मैं इसको इंपोर्ट करूंगा उस वक्त भी मैं एज अ फंक्शन इसको राइट करूंगा। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से लिख दिया। तो अब ये हो गया एक फंक्शन। अब मैं ब्राउजर को फिर से रन करता हूँ और ये देखता हूँ कि डेटा प्रिंट हो रहा है या नहीं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर सक्सेसफुली डेटा प्रिंट हुआ रिएक्ट विथ फन। ओके, अब सपोज कीजिए कि आप एक से ज़्यादा डेटा एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो ये आप किस तरह से करोगे। जैसे कि यहाँ पर तो इस वक्त एक फंक्शन एक्सपोर्ट हुआ है, इसके अलावा मैं यहाँ पर लिखता हूँ वेरिएबल नेम असाइन arsil, मैं कुछ और लिखता हूँ वेरिएबल नंबर असाइन 1 2 3 4 5। अब मैं इन तीनों ही को एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ, यानी कि ये जो तीनों ही डेटा है नंबर नेम फंक्शन, मैं ये सब कुछ एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूंगा एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और इसके अंदर मैं लिखूंगा फन, यानी कि ये वाला function, comma name comma number. तो जब मैं इस तरह से इसको एक्सपोर्ट करूंगा तब इस फाइल में जितना भी डेटा मैंने यहाँ लिखा है वो सब कुछ एक्सपोर्ट हो जाएगा। अब मैंने जहाँ पे इसको इंपोर्ट किया है वहाँ पर मैं इनमें से कोई भी डेटा प्रिंट कर सकता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, अलर्ट के अंदर फंक्शन का डेटा प्रिंट करवाया, इसके बाद मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर मैं अपना नाम प्रिंट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा डेटा डॉट नेम और फिर मैं एक काम करता हूँ console dot log data dot number. तो देखिए इस प्रोग्राम को रन करने से पहले मैं क्या करूंगा, ये जो मैंने यहाँ पर डेटा को इस तरह से फंक्शन के फॉर्मेट में लिखा हुआ है मैं इसको रिमूव कर दूंगा और मैं लिखूंगा डेटा डॉट फन, यानी कि ये फंक्शन। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अब मैं इसको रन करके चेक करता हूँ कि हमारा डेटा प्रिंट हो रहा है या नहीं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर अलर्ट में प्रिंट हुआ रिएक्ट विथ फन। ओके, अब मैं जाता हूँ इंस्पेक्ट के अंदर और देखता हूँ कंसोल में क्या हुआ। तो ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर देखिए कंसोल के अंदर भी नेम और नंबर ये दोनों ही सक्सेसफुली प्रिंट हुआ, क्योंकि मैंने यहाँ पर कंसोल में डेटा को पास किया है। तो यहाँ पर ये जो डेटा है वो जेसन फॉर्मेट में एक्सपोर्ट हुआ है। तो अगर ये जेसन फॉर्मेट में एक्सपोर्ट हुआ है तो इसकी प्रॉपर्टीज कहाँ पर है? देखिए यहाँ पर तो मैंने सिर्फ इस तरह से नेम्स को डिक्लेयर कर दिया है, लेकिन इसकी प्रॉपर्टीज नहीं है। तो क्या होगा, बाय डिफॉल्ट तरीके से यहाँ पर जो नेम लिखे हुए हैं ऑटोमेटिकली इसकी ही प्रॉपर्टीज ये क्रिएट कर देगा। लेकिन अगर आप खुद से प्रॉपर्टीज क्रिएट करना चाहते हो तो आप वो भी कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा प्रो वन, यानी कि प्रॉपर्टी वन, प्रॉपर्टी टू, और प्रॉपर्टी थ्री। अब ये हुआ कंप्लीट जेसन। अब अगर मैं इसके अंदर से कुछ एक्सेस करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगा, डेटा डॉट प्रो वन, यहाँ पर प्रो टू और लास्ट में मैं लिखूंगा प्रो थ्री, क्योंकि इस बार मैंने इसको इसके प्रॉपर्टी नेम से एक्सेस किया है, जबकि इससे पहले क्या हो रहा था, इसको अपने डिफ़ॉल्ट नेम से ही हम एक्सेस कर रहे थे। तो दोनों में से कोई भी तरीका आप अपना सकते हो। अब मैं इसको रन करके चेक करता हूँ, लेकिन रन करने से पहले मैं क्या करूँगा, ये जो प्रो वन है इसके बाद मैं पैरेंथेसिस लगा दूंगा, क्योंकि प्रो वन जो प्रॉपर्टी है उसके अंदर हमने एक फंक्शन रखा हुआ है। मैं करता हूँ इसको रन, तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले फंक्शन रन हुआ, ओके, और उसके बाद कंसोल। तो इस तरह से भी आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट जावास्क्रिप्ट का टॉपिक है, अगर आप इसके बारे में पहले से कुछ जानते थे तो आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। तो मुझे बस आपको ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट का टॉपिक क्लियर करवाना था ताकि आगे चल के कोई दिक्कत ना हो। तो आपको ये वीडियो अच्छे से देखना है अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में पहले से नहीं जानते थे। तो अब मैं क्या करूँगा कि लास्ट वीडियो में मैंने क्या किया था, ये माई फर्स्ट ऐप नाम से एक प्रोजेक्ट को क्रिएट किया था। अब मैं इसी को इम्पोर्ट करूँगा वी एस कोड में, क्योंकि जो बेसिक्स फंडामेंटल में इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में आपको समझाना चाहता था वो मैंने आपको बता दिए। ये वो कोड है जिसको मैंने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है, अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। मैंने इस फाइल को इस वजह से ओपन किया है क्योंकि मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि हम कंपोनेंट्स किस तरह से क्रिएट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये जो है app डॉट जे एस, इसके अंदर ये लिखा हुआ है Different Developer. इस वक्त मैं अगर इस फाइल को रन करूँ तो ये डिस्प्ले होगा। डिस्प्ले तो हो रहा है, लेकिन ये डिस्प्ले क्यों हो रहा है और किस तरह से डिस्प्ले हो रहा है इसके बारे में अभी आप नहीं जानते। और कंपोनेंट को भी किस तरह से क्रिएट करना है और किस तरह से सेटअप करना है इसके बारे में भी मैंने अभी तक आपको नहीं पढ़ाया। तो यही चीज़ अब हम देखने वाले हैं कि आखिर ये डिस्प्ले हो रहा है तो किस तरह से हो रहा है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करूंगा और जो हमने फर्स्ट प्रोजेक्ट क्रिएट किया था उसको मैं स्टार्ट करूंगा। तो वो है डेस्कटॉप पे, मैंने लिखा डेस्कटॉप, उसके बाद C D my first app और मैंने लिखा npm start. तो यहाँ पर इस तरह से Different Developer प्रिंट हुआ, क्योंकि हमारा ये जो कंपोनेंट है app डॉट जे एस, तो ये जो कंपोनेंट है वो मॉड्यूल के अंदर हमें पहले से ही इंपोर्ट होकर मिलता है। मॉड्यूल कहाँ पर है, ये रहा। तो यहाँ पर आप इस वाली लाइन को ध्यान से देखो, यहाँ पर इंपोर्ट किया हुआ है ऐप को। तो ये ऐप क्या है, ये वही कंपोनेंट है जिसको मैंने यहाँ पर इस तरह से सेटअप किया हुआ है। अगर मान लो कि ये जो app डॉट जे एस है, इस तरह से मैं कोई एक और अपनी मर्जी का कंपोनेंट क्रिएट करता हूँ और फिर मैं उसको यहाँ पर इंपोर्ट करवाता हूँ, तो क्या वो भी हमें आउटपुट देगा? बिल्कुल देगा, लेकिन सिर्फ इंपोर्ट करवाने से वो हमें आउटपुट नहीं देगा। इंपोर्ट करवाने के बाद हमें ये जो स्ट्रिक्ट मोड का एरिया है, इसके अंदर हमें उसका टैग भी लिखना होगा, जो कि बस आपको सिर्फ एक लाइन में ही लिखना है इस तरह से। यहाँ पर ऐप कंपोनेंट को इस तरह से इंपोर्ट करने के बाद लिखा हुआ है। अगर मैं इसको यहाँ से रिमूव कर दूं और फिर मैं इस फाइल को रन करूं तो हमें आउटपुट में कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। देखिए वो जो टेक्स्ट यहाँ पे लिख के आ रहा था वो अब यहाँ से रिमूव हो चुका। भले ही इसका कंपोनेंट यहाँ पे इंपोर्ट किया है, बट मैंने इस रिएक्ट वाले एरिया में उसको डिलीट कर दिया। मैं इसको वापस से लिख देता हूँ और मैं करता हूँ इस फाइल को रन। देखिए ये टेक्स्ट वापस से आ गया। तो अब मैं क्या करूँगा, अपनी मर्जी का एक कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पर एसआरसी के अंदर एक न्यू फाइल को क्रिएट करूँगा जिसका नेम होगा header.js और इसके अंदर मैं लिखूंगा const header equal to parenthesis arrow और इसको मैं कर देता हूँ एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और हेडर। अब मैं इस कंपोनेंट का कोड तैयार करता हूँ। तो मैंने लिखा const design equal to parenthesis semicolon और पैरेंथेसिस के अंदर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मैंने यहाँ पर HTML tag का यूज़ किया मार्की, और इसके अंदर मैं पास करता हूँ दिस इज माई हेडर, और इसको मैं बोल्ड इफेक्ट में डिस्प्ले करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा बी टैग का स्लैश बी, और इस डिज़ाइन को कर दूंगा मैं रिटर्न। अब ये जो index.js है इस मॉड्यूल के अंदर मैं क्या करूंगा, इस header.js को इंपोर्ट करूंगा। तो अब आप इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझिए। जिस तरह से ये जो app.js है इसके अंदर मैंने कुछ कोड लिखा था पिछली वीडियो में, और कोड लिखने के बाद हमने index.js के अंदर ऐप को इंपोर्ट नहीं किया था, ये तो हमें बाय डिफॉल्ट मिला हुआ था। लेकिन मैंने इस वीडियो में क्या किया, header.js के नाम से एक कंपोनेंट को क्रिएट किया। तो अगर ये कंपोनेंट मैंने क्रिएट किया है तो मुझे ही इसको index.js के अंदर इंपोर्ट भी करना होगा। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ इंपोर्ट हेडर। तो यहाँ से मैंने हेडर को इंपोर्ट कर दिया फ्रॉम header.js, यानी कि ये वाली फाइल, इसका एच मैं कैपिटल कर देता हूँ। तो देखिए अब ये इंपोर्ट तो हो गया, लेकिन मुझे इसको यहाँ पे डिक्लेयर भी करना होगा। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा हेडर और टैग क्लोज। जो आपने यहाँ पे लिखा होगा वही आप सेम टू सेम यहाँ पर भी लिखोगे। अब मैं इस फाइल को रन करके चेक करता हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर लिखा है दिस इज माई हेडर, लेकिन ये इस Different Developer के नीचे की तरफ डिस्प्ले हो रहा है। मैं चाहता हूँ कि ये Different Developer से ऊपर प्रिंट हो, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से इस हेडर को उठा करके ऐप के ऊपर रख दूंगा। ऐप के ऊपर रखने से क्या होगा, दिस इज माई हेडर वाली लाइन Different Developer के ऊपर डिस्प्ले होगी। देखिए इस तरह से। तो ऐप को नीचे रखने से ये Different Developer नीचे की तरफ डिस्प्ले क्यों हो रहा है, क्योंकि ये जो app.js की फाइल है उसी के तो अंदर Different Developer का कोड लिखा हुआ है, और इसी app.js को मैंने रख दिया हेडर के नीचे। यहाँ पे अगर मैं इसको रिमूव कर दूं या फिर मैं इन दोनों ही को रिमूव कर दूं तो हमें आउटपुट में कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा।
मैं एक काम करता हूँ, एक और मॉड्यूल क्रिएट करता हूँ। यहाँ पर एसआरसी के अंदर न्यू फाइल मैंने लिखा footer dot J S const footer equal to arrow और एक्सपोर्ट मैं कर देता हूँ डिफ़ॉल्ट फुटर को। यहाँ पे एक्सपोर्ट्स नहीं, एक्सपोर्ट है, ये एस नहीं आएगा। इसके बाद मैं यहाँ पर डिज़ाइन को रेडी करता हूँ, तो मैंने लिखा कॉन्स्ट डिज़ाइन इक्वल टू, मैं इसके अंदर कोई भी डेटा पास कर देता हूँ। मैंने लिखा H four copyright at the rate twenty twenty two और इसको मैं कर देता हूँ अलाइन सेंटर और मैंने रिटर्न करवा दिया डिज़ाइन को। तो ये हो गया कंपोनेंट क्रिएट। अब इस कंपोनेंट को मैं क्या करूँगा, इंडेक्स डॉट जे एस के अंदर इंपोर्ट कर लूँगा। मैंने लिखा इंपोर्ट फुटर और यहाँ पर मैं कर दूंगा एफ को कैपिटल। अब देखिए स्टूडेंट्स, इस लाइन में मैं जहां पर भी फुटर को यूज करूंगा वो उसी पोजीशन पे डिस्प्ले होगा। ये भले ही फुटर है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर सबसे ऊपर इस तरह से लिखता हूँ फुटर, तो हमें आउटपुट में फुटर सबसे ऊपर की तरफ डिस्प्ले होगा, क्योंकि यहाँ पर जिस सीक्वेंस ऑर्डर में आपने इसको सेटअप किया है ये उसी तरह से डिस्प्ले होगा। देखिए सबसे ऊपर फुटर डिस्प्ले हुआ सेंटर में। अब सेंटर में इस वजह से डिस्प्ले हो रहा है क्योंकि ये जो मैंने फुटर डॉट जे एस की फाइल बनाई है उसके अंदर मैंने एस फोर के अंदर अलाइन एट्रीब्यूट को पास किया हुआ है। मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से इस फुटर को कट करता हूँ और सबसे नीचे की तरफ रख देता हूँ और सेव। ठीक है, सबसे पहले हेडर, उसके बाद ऐप डॉट जे एस और लास्ट में फुटर। तो हमने इस वीडियो में क्या सीखा, सबसे पहले हमने ये सीखा कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट किस तरह से करते हैं और फिर एक्सपोर्ट में हम एक से ज़्यादा डेटा किस तरह से एक्सपोर्ट करवाते हैं जेसन के फॉर्मेट में। और उसके बाद हमने देखा कि हम अपने कंपोनेंट्स को किस तरह से क्रिएट करते हैं और क्रिएट करने के बाद उसको किस तरह से इंडेक्स डॉट जे एस में इंपोर्ट करवाते हैं। पिछली वीडियो में तो आपको बना बनाया कंपोनेंट मिल गया था ये ऐप डॉट जे एस, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद अब आप अपने खुद के कंपोनेंट्स भी क्रिएट कर सकते हो। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इस कंपोनेंट्स को क्रिएट करने के बाद आप इंडेक्स डॉट जे एस में इसको इंपोर्ट कर लोगे और इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पे डिक्लेयर कर दोगे। और यहाँ पर कंपोनेंट के नेम में कोई स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर कैपिटल लेटर है तो आप कैपिटल लेटर ही रखना। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर सकते हो। अपने फ्रेंड्स के साथ जो रिएक्ट सीखना चाहते हैं उनको प्लीज आप इस वीडियो की लिंक फॉरवर्ड कर देना। इस चैनल पर आपको कोडिंग से रिलेटेड बहुत सारा मटेरियल मिल जाएगा और क्वालिटी कंटेंट में मिलेगा। यहाँ पर आपको एंड्रॉइड ट्यूटोरियल्स के भी वीडियोस मिल जाएंगे, C, C plus plus, Java, Python सब कुछ मिल जाएगा। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।